गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सबकी तैयारी अच्छे से चल रही है, और जिनकी नहीं चल रही है तो भाई लग जाओ, अभी भी वक्त है, जान लगा दो या जाने दो, ठीक है। वरना जो पिछले छः महीने से तैयारी कर रहे हैं वो निकाल लेंगे, आप लोग बैठे रह जाएंगे पंचायत अकाउंट असिस्टेंट की तरह। तो अभी से तैयारी शुरू कर लो, थोड़ा थोड़ा ही पढ़ो बट कंसिस्टेंट रहो, ओके। तो आज हम नई सीरीज़ के साथ यहाँ पे आपके सामने आ रखे हैं भाई साहब, जियोग्राफी की, Indian Geography, जो कि आपका ये सभी बोल रहे थे यार काफ़ी टफ है, ब-, बड़ा लेंथी सिलेबस, वास्ट सिलेबस दे दिया है। तो हम ये जितने साथ के साथ टॉपिक हैं इनके इसके, तो एक बार पेन कॉपी निकाल लो, मैं आपको पहले इसका सिलेबस जो था वो एक बार बता देता हूँ कौन कौन सा था। एक physiography of India, Indian rivers, lakes और water world, Indian soil, seasons, natural vegetation, Indian agriculture and animal husbandry, Indian minerals and industries, Indian transportation, communication and national parks and sanctuaries, fundamental of Indian geography. यही सब है। ये सात टॉपिक के हम एमसीक्यू सीरीज़ लाएंगे आपके लिए, और साथ में क्रैश कोर्स भी इसका तैयार हो रहा है, वो भी आपके लिए बहुत जल्दी आएगा। अ, ये जो हमने अभी एमसीक्यू सीरीज़ शुरू करी है आपकी, 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे इसमें। मैं ये तो नहीं बोलूँगा इनमें से आएंगे, बट अगर आप लोगों ने ये पूरी सीरीज़ कवर कर रखी होगी तो मैं इतना श्योर हूँ कि आपका 50% सिलेबस इस एमसीक्यू सीरीज़ से कवर हो जाएगा, आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और हम लोग जो ये क्वेश्चंस हैं jkssb की, अ, जो पैटर्न है उसी पैटर्न बेस्ड बनाएंगे, ठीक है। तो चलो यार बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट देख लेते हैं। Which state has smallest land area? Options are Goa, Nagaland, Sikkim, Tripura. Answer है इसका ऑप्शन ए, गोवा, ठीक है। अब जल्दी जल्दी देख लेते हैं गोवा के बारे में कुछ फैक्ट। गोवा की कैपिटल सबको पता ही होगी, पणजी। गोवा की ऑफिशियल लैंग्वेज कोंकणी, ठीक है। और गोवा का statehood day thirtieth of May, okay. ये थे कुछ फैक्ट किसके, गोवा के बारे में। चलिए क्वेश्चन सेकंड देखते हैं। The climate of India is mainly tropical because.
Option A, because of the location of Himalayas in its north. Okay, because major part of India lies within the tropics. Okay, because of the overpowering influence of Indian Ocean. Okay, option D, because of the seasonal influence of the jet streams. नहीं भाई साहब, जेट स्ट्रीम का ये बिल्कुल इससे इससे कुछ लेना देना नहीं है। ये है बिकॉज ऑफ मानसून विंड्स जो ब्लो, ब्लो करती हैं ट्रॉफिक लेवल वाले साइड में, जो कहाँ पे है हमारे हिमालयाज़ में, कहाँ, नॉर्थन पार्ट ऑफ इंडिया और northern part of Himalayas. Option A is the correct answer. ठीक है, then question three, the two volcanic island in the Indian territory are, option A Kavaratti and New Moore, B Bitra and Kavaratti, C Pamban and Barren Island, D Narcondam and Barren Island. यार जिसने थोड़ा बहुत भी ज्योग्राफी पढ़ा होगा ये उसका आंसर तो ये आंखें बंद करके भी दे देगा, सुन के ही दे देगा, पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ऑप्शन डी है इसका, नॉरकॉन्डम एंड बैरन आइलैंड। ठीक है, ईस्टर्न मोस्ट आइलैंड है इंडिया का ये अपना नॉरकॉन्डम। ठीक है, और अपना जो बैरन आइलैंड है ये ओनली कंफर्म्ड एक्टिव वॉल्केनो है साउथ एशिया का। बैरन वॉल्केनो है, एक्टिव वॉल्केनो है जो साउथ एशिया का इकलौता कंफर्म्ड एक्टिव वॉल्केनो है। ठीक है, और इनकी लोकेशन कहाँ है, अंडमान सी में, जो कहाँ बे ऑफ बंगाल में पड़ता है। ठीक, let's move to question four. Among the following union territories of India which one has the largest size? ठीक है, ये आप लोगों को स्टेट्स और यूटीज़ का पता होना चाहिए, ये uh, कई बार क्वेश्चन ऐसे फंस जाते हैं। ठीक है, इसका ऑप्शन है ई। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फाइव देख लेते हैं। Which one of the following pair is correctly matched? Plimsoll line India Afghanistan, Durand line India Myanmar, McMahon line India Nepal, Radcliffe line India Pakistan. ठीक है, तो आंखें बंद करके ही बता दिया होगा आंसर सबने। अपने तो पड़ोसी ही हैं भाई साहब, थोड़े बहुत पंगे रहते ही इनके साथ कभी ना कभी तो। तो correct answer is D, Radcliffe, India और पाकिस्तान के बीच में है। दुरंद जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है। मैकमोहन मैकमोहन लाइन जो है इंडिया और चाइना के बीच में है। ठीक, क्वेश्चन सिक्स देख लेते हैं। Duncan Passage is situated between Andaman and Nicobar. यार सिंपल, बाकी सब देखना ही है कुछ। Little Andaman and Car Nicobar. Okay, question seventh, ten degree channel is between Dover and Calais नहीं, अलास्का एंड रशिया नहीं, लिटिल अंडमान एंड कार निकोबार, बिल्कुल sir, North Korea South Korea कहाँ आ गया यहाँ पे, बिल्कुल। एक टेन डिग्री चैनल है और एक नाइन डिग्री चैनल है। टेन डिग्री तो अंडमान निकोबार के बीच में है, ठीक है, और नाइन डिग्री जो है ये लैकाडिविया आइलैंड जो है किस ऑफ कालपानी इसका और सहेली पार, सहेली पार, इन दोनों के बीच में आता है nine degree. Okay, now question eight, if the usual rule of calculation of time were applied for the extremes of Gujarat and Arunachal Pradesh, then approximately time at Gujarat would be ahead of that at Arunachal Pradesh by 3 hours. At Gujarat would be ahead of that at Arunachal Pradesh by about 2 hours. At Arunachal Pradesh would be ahead of that at, at Gujarat by about 3 hours. ठीक है, ये तीनों ऑप्शन गलत हैं भाई साहब। करेक्ट आंसर है इसका at Arunachal Pradesh would be ahead of that at Gujarat by about 2 hours. ठीक है, ये रूल ऑफ कैलकुलेशन जो टाइम होता है उसका हम लोग अपने क्रैश कोर्स में आपको इन डिटेल बताएंगे, फिर, ठीक है कि कैलकुलेट कैसे करते हैं टाइम हम। अगर आप ईस्ट में खड़े हैं तो वेस्ट में क्या टाइम होगा, वेस्ट में खड़े हैं तो ईस्ट में क्या टाइम होगा। ये जो डिग्री का फंडा है ये सब हम आपको ज्योग्राफी का क्रैश कोर्स जब आएगा उसमें इन डिटेल बताएंगे। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question 9। Indian standard meridian passes through the states of UP, MP and, और कौन कौन सी स्टेट से गुजरती है हमारी इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन जो होती है। ठीक है, ये इंडिया में 5 स्टेट से गुजरती है। कितनी? 5। ठीक है, नोट कर लो, Chhattisgarh, Odisha, Andhra, UP and MP. कितनी होगी? 5 स्टेट्स। ठीक है, याद रखना। अब मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, आंसर कमेंट बॉक्स में बताओ। ठीक है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, यूपी, एमपी, इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ क्वेश्चन नाइन्थ का। Okay, question tenth, the Lakshadweep island are situated in Indian Ocean, Arabian Sea, Bay of Bengal. ये तो होगा नहीं यार, तीनों में किसी में तो होगा। ठीक है, answer is B, Bay of Bengal. ठीक है, next question, which foreign country is closest to Andaman island?
ठीक है मेरे भाई, बताओ बताओ। Which foreign country is closest to Andaman island? Sri Lanka नहीं भाई साहब, नीचे ये अपना यहाँ पे है श्रीलंका, ठीक है। अंडमान आइलैंड कहाँ ऊपर है, ठीक है, क्लोज कहाँ हो गई, ठीक है। इंडोनेशिया इधर को है, पाक भाई इधर को है, नहीं होगा, बचा क्या, Myanmar. Answer is Myanmar. Okay, next question, which one of the following state shares border boundaries with the maximum number of the states of India? Okay, question 12 एक बार फिर से पढ़ देता हूं मैं आप सबको। Which one of the following states shares boundaries with the maximum state of other states of India? कौन सी ऐसी स्टेट है हमारी जो मैक्सिमम स्टेट से अपना बॉर्डर शेयर करता है? क्वेश्चन 12 बताइए। अच्छा हिंट दे देता हूँ एक, वो अपनी ये अपनी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, ठीक है। चलो अब बता देना आंसर इसके कमेंट बॉक्स में, ठीक है। नॉर्थ इंडियन स्टेट है, सेवन सिस्टर्स जो है ना उस साइड, उस तरफ, उस तरफ वाली एक स्टेट है, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। Okay, Jharkhand does not share boundary with, Jharkhand किसके साथ बाउंड्री शेयर नहीं करती? झारखंड भाई साहब कहाँ है, पता है ना तुम्हें? ओके, झारखंड वेस्ट बंगाल से भी बाउंड्री शेयर करती है, उड़ीसा से बाउंड्री शेयर करती है, छत्तीसगढ़ से भी बाउंड्री शेयर करती है, बचा एक मध्य प्रदेश भाई साहब, इनसे ये बाउंड्री शेयर नहीं करती, ठीक है। अब तुम लोगों ने जियोग्राफी पढ़नी कैसी होती है, कोई भी सब्जेक्ट हो, जियोग्राफी उठा लो, पॉलिटी उठा लो, उठा लो, हिस्ट्री उठा लो, कभी भी क्वेश्चन देखोगे उसका आंसर देखा, जैसे इसका आंसर डी है, देखा नेक्स्ट पे चले गए, नहीं, बाकी तीन ऑप्शन के बारे में भी पढ़ना है, वैसे कंसेप्ट क्लियर होते हैं, ठीक है। एक जो आंसर करेक्ट है वो आ गया, that's it, ओ हो शाबाश हमारा आंसर सही है, चल पड़े, नहीं, बाकी तीन जो ऑप्शन हैं उसके बारे में भी पढ़ना है, ठीक है, तो जाके तुम्हारे जो बेसिक कंसेप्ट हैं वो क्लियर रहेंगे दिमाग में। चलो क्वेश्चन 40 देखते हैं। Which of the following is east of the Andaman and Nicobar Island? बताओ सर। श्रीलंका दिमाग से निकाल लो, थाईलैंड रख लो थोड़ा सा, इंडोनेशिया रख लो थोड़ा सा, ये है नहीं तो ये होगा नहीं, तो सिंपल सी बात है, इंडोनेशिया थाईलैंड नहीं है ईस्ट, इंडो अंडमान एंड निकोबार के ईस्ट पे, ईस्ट पूछा है, याद रखना, क्वेश्चन ढंग से पढ़ना, ईस्ट वेस्ट में कंफ्यूज नहीं होना है। Okay, question 15, the states which have common borders with China.
ठीक है, इनमें से कौन कौन सी स्टेट्स हैं जो चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करती हैं? बताओ सर। सिक्किम करती है, अरुणाचल प्रदेश करती है, हिमाचल प्रदेश करती है, बचा कौन? प्यारा जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, पहले जब स्टेट थी, ठीक है, जब अपना लद्दाख और जे एंड के एक हुआ करता था तब तो ये करती थी। ठीक है, अब कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि चाइना के साथ Jammu and Kashmir border share करता है या नहीं करता। ठीक है, आंसर इसका ये है। ओके, ये मुझे बताना कि ये कर रहा है या नहीं। और यहाँ पे स्टेट्स ध्यान रखना, क्वेश्चन ढंग से पढ़ा करना यार, ऐसा नहीं होता। The states of India having common border with Myanmar, states of India Myanmar common border कौन शेयर, कौन कौन सी स्टेट शेयर करती हैं। ठीक है, इसकी यार मैं तुम्हें ना एक ट्रिक देता हूँ। ठीक, इंडियन स्टेट्स म्यांमार का बॉर्डर, ठीक, कौन कौन सी स्टेट शेयर करते हैं। आजकल आप लोगों ने देखा होगा हर दूसरे के पास कौन सा मोबाइल है, एम आई। ठीक, एम आई के मोबाइल आजकल बहुत आम हो रहे हैं। ठीक है, एम आई नाम, एन ए एम नाम लिखना, आम। ठीक, एम आई नाम आम। ठीक है, ये स्टेट्स म्यांमार के साथ बॉर्डर शेयर करती हैं, ये ट्रिक है। एम आई मोबाइल आजकल जो है ये नाम आम हो गया है। ठीक, M I Mizoram, N Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur. ठीक है, याद रखना, Mizoram, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, option A is the answer. ठीक है, question 17, the state with the largest area under waste land in India. Important question है, क्वेश्चन है ये, ढंग से देखना थोड़ा सा, सबके दिमाग में ये आ रहा होगा। ठीक है, the state with the largest area under waste land is, अब बताओ भाई साहब इंडिया का कौन सा स्टेट है जिसका लार्जेस्ट एरिया है जो वेस्ट लैंड के अंडर आता है? वो है भाई साहब राजस्थान। ठीक है, अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 ठीक है, राजस्थान का 25% एरिया वेस्टलैंड में आता है और राजस्थान का 18% एरिया नेशनली वेस्टलैंड में आता है। ये फैक्ट याद रखना, 25% 18%, 25% स्टेट का, 18% इसका नेशनली वेस्टलैंड में आता है ये, ठीक है। The largest population of scheduled tribes, direct बताता हूँ यार, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। मध्य प्रदेश 1.6 करोड़ पॉपुलेशन जो यहाँ की है वो शेड्यूल्ड ट्राइब है, ट्राइब्स की कैटेगरी में आती है इसकी पॉपुलेशन, शेड्यूल्ड ट्राइब, ठीक है। 21% जो इस स्टेट की पॉपुलेशन है वो इसमें आती है अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस। कुछ भी पढ़ोगे फैक्ट बेस्ड पढ़ना है, ऊपर ऊपर से कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। पढ़ो तो दिल से पढ़ो, नहीं तो छोड़ दो यार, करना ही क्यों है, ठीक है ना। मन लगा के करोगे तो मन लगा रहेगा, मन लगाने के लिए पढ़ोगे तो मन नहीं लगेगा, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं, ज़्यादा ज्ञान नहीं फैलते हैं, हमारा कोई ज्ञानियों का चैनल नहीं है, ठीक है। Question 19, the Himalayan mountain system belongs to which of the following. ठीक, मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूं पहले यार, इससे तुम्हारा बिल्कुल साफ साफ क्लियर हो जाएगा शायद। हिमालयन माउंटेन सिस्टम जो होता है इसको हम youngest and highest fold mountains कहते हैं, ठीक है। मुझे और कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है शायद। The oldest mountains in India according to geographical history कौन सी है? Satpuras, Nilgiris, Vindhyas, Aravallis. Answer is Aravallis. और अरावलीज जो हैं हमारी एंशियंट mountains भी कहा जाता है, एंशियंट mountains, ठीक है। और ये जो हैं oldest range of Himalayan system तो क्या है, यंगेस्ट और हाईएस्ट, जो अपने ये हैं अरावली, इनको हम लोग फोल्ड mountains किसके कहते हैं, ओल्डेस्ट, ठीक है, ओल्डेस्ट फोल्ड mountains कौन से हैं? अरावलीज। यंगेस्ट कौन से हैं? हिमालयन माउंटेन सिस्टम। ठीक है, तो गाइज आज के लिए इतना ही था। होप सो आपका कुछ परसेंट ज्योग्राफी के डाउट क्लियर होंगे और ऐसे ही डेली वीडियोज़ आती रहेंगी। ऐसे ही हम जल्दी जल्दी हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी सबका क्रैश कोर्स भी लाएंगे और एमसीक्यू सीरीज़ भी आएगी जनरल अवेयरनेस की और जनरल साइंस की भी बहुत जल्द आएगी। तो thank you so much, God bless you, keep learning, keep sharing.